Hello and welcome all. इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा 7.62mm SLR के बारे में, इसकी डिटेल बताऊंगा कि इसकी कितनी लेंथ है, वेट है, जो भी इसकी बेसिक डाटा है वो सभी आपको इसमें मिल जाएगा। तो 7.62mm SLR के बारे में चलिए शुरू करते हैं। ये है 7.62mm S L S L R, ठीक है, सेल्फ लोडिंग राइफल जिसको हम कहते हैं। सबसे पहले देखिए इसको सेल्फ लोडिंग राइफल हम क्यों कहते हैं, क्योंकि जो ये ये जो वेपन है इसको हमें बार बार कॉक नहीं करना होता है। जब हम इसको एक बार कॉक कर देते हैं, है ना, एक बार जब हमने इसको कॉक कर दिया तो नेक्स्ट राउंड है, जैसे ही एक राउंड फायर हो जाता है तो नेक्स्ट राउंड जो है वो खुद ब खुद लोड हो जाता है। इसलिए हम इसको कहते हैं seven point six two M M, sorry, इसीलिए हम इसको कहते हैं सेल्फ लोडिंग राइफल। इसके अलावा seven point six two M M जो है वो इसका राउंड है, इसमें seven point six two M M का राउंड आता है, ठीक है, seven point six two M M का राउंड आता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है प्रिंसिपल। गाइस ये किस प्रिंसिपल पे काम करती है, किस सिद्धांत पे काम करती है, तो ये करती है short stroke piston operated and gas operation system पर, ठीक है। इसका जो वर्किंग है ये मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको मिल जाएगी कि ये किस सिद्धांत पे काम करती है, क्योंकि इसका प्रिंसिपल है जो वो समझाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये है short stroke piston operated and gas operation system. फिलहाल के लिए इतना याद रखें और नेक्स्ट वीडियो देखें, उसमें इसकी पूरी प्रिंसिपल जो है वो डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट है इसके बारे में हमने क्या क्या इसमें देखना है, इसके देखने लेंथ कितनी है, वेट कितना है, रेंज क्या है, किस टाइप किस टाइप का ये फायर करती है, क्या प्रिंसिपल है इसका, प्रिंसिपल और वर्किंग जो है ये इसकी हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ठीक है। नेक्स्ट चलिए सबसे पहले देखते हैं Length of SLR, ठीक है। Length of SLR, length देखो इसकी तीन टाइप में बंटी हुई है, ठीक है। सबसे पहले है स्मॉल बट के साथ, मीडियम बट के साथ और लार्ज बट के साथ। बट आपको पता होगा बट क्या होता है, है ना। तो स्मॉल, लार्ज और मीडियम बट, जैसे ये है जो ये चीज़ है जो इसको हम बोलते हैं बट, है ना। तो इसके बेस पे इसकी तीन लेंथ है, इसमें किसी का जो है वो मीडियम है, किसी का जो है वो स्मॉल है, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले जो स्मॉल बट के साथ है तो इसकी है forty four point thirty five inch, medium butt के साथ इसकी लेंथ है forty four point eighty five inch और लार्ज बट के साथ है पैंतालीस पॉइंट पैंतीस इंच, ठीक है। ये है होगी इसकी लेंथ, इसकी तीन टाइप की लेंथ्स हैं। नेक्स्ट देखते हैं मैगजीन के बारे में देखते हैं। जो इसका मैगजीन है, तो जिसका मैगजीन का वेट होता है वो है नाइन आउंस या फिर टू फिफ्टी फाइव ग्राम्स भी इसको हम बोलते हैं। देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दूं इसमें जो पाउंड और आउंस यूज़ होते हैं इनका क्या मतलब है। देखिए एक पाउंड में एक पाउंड में होते हैं हमारे सोलह आउंस, ठीक है, एक पाउंड में सोलह आउंस होते हैं। इसके अलावा एक आउंस में एक आउंस में कितना होता है? अट्ठाईस पॉइंट पैंतीस ग्राम, अट्ठाईस पॉइंट पैंतीस ग्राम। और एक पाउंड में कितने होते हैं? एक पाउंड में होते हैं हमारे four fifty three point fifty nine grams, ठीक है। ठीक है, तो, तो नाइन आउंस का आप देख सकते हैं, नाइन आउंस में इसमें होते हैं टू फिफ्टी फाइव ग्राम्स, ठीक है। ये वन पाउंड आउंस ये आपको नेक्स्ट में भी काम आएंगे, आगे चलकर भी काम आएंगे, तो इसको नोट कर लें। नेक्स्ट है इसका जो फुल मैगजीन, फुल मैगजीन का वेट कितना है, मतलब कि जब मैगजीन में राउंड भरे होते हैं तो उसका कितना वेट होता है, उसका वेट होता है सेवन हंड्रेड नाइन ग्राम्स या एक पाउंड और नौ आउंस। और जो इसकी कैपेसिटी है कि इसके मैगजीन में कितने राउंड आते हैं, तो वो आते हैं इसमें बीस राउंड आते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है बेनट। बेनट का आपको पता होगा क्या होता है। बेनट होता है जैसे जो हमारी राइफल होती है, इसमें जो आगे यहाँ पे एक स्टड होता है, यहाँ पे आगे एक खुखरी टाइप की लगी होती है, ठीक है, जो तब काम आती है जब वेपन में कोई राउंड की कमी हो जाए और दुश्मन जो है हमारे पास हो तो उसमें हम यूज़ कर सकते हैं उसको। तो बेनट होता है वो, उस बेनट की कितनी लेंथ होती है उसको बेनट बोलते हैं, उसकी लेंथ होती है दस इंच। और उस बेनट का वेट क्या होता है, उसका वेट है टू एटी थ्री ग्राम्स, ठीक है। नेक्स्ट है कि राइफल का वेट कितना है, है ना, इस राइफल का वेट कितना है। सबसे पहले देखो weight of rifle without magazine, सिर्फ और सिर्फ राइफल का वेट है ये, अभी इसमें मैगजीन नहीं लगी हुई है, ठीक है। सिर्फ राइफल का वेट कितना है, नौ पॉइंट ग्यारह आउंस है। राइफल वेट है राइफल का विद एम्प्टी मैगजीन, ये राइफल भी है हमारे पास और इसके साथ जो मैगजीन है वो भी है, लेकिन मैगजीन में राउंड नहीं है, खाली राउंड है, खाली मैगजीन है सिर्फ। तो उसका वेट है दस पाउंड चार आउंस या चार के जी छः सौ पचपन gram. Weight of rifle with full magazine, अब हमारे पास राइफल भी है और मैगजीन भी है, लेकिन मैगजीन में जो है वो राउंड है, फुल है। उसका वेट है ग्यारह पाउंड चार आउंस या फिर पाँच के जी एक सौ नौ ग्राम। अब देखिए ये क्या है, weight of rifle with magazine और वेनट, ठीक है, इसमें मैगजीन भी है। तो इसमें क्या है कि सबसे पहले हमारे पास राइफल भी है, ठीक है, उसके बाद हमारे पास मैगजीन भी है और वो भी भरी हुई है, ठीक है, और तीसरे नंबर पे जो है वो हमारे पास बेनट भी लगा हुआ है इसमें, ठीक है। तो बेनट भी लगा हुआ है और मैगजीन भी भरी हुई है और राइफल भी है। तो इसका वेट है जो है वो ग्यारह पॉइंट चौदह आउंस या फिर पाँच के जी तीन सौ बयानवे ग्राम, ठीक है, ये है हमारा वेट। इसके अलावा जो अदर डिटेल्स है इसमें, सबसे देखिए इसमें barrel length क्या है इसकी, बैरल आपको पता होगा, इसमें barrel length है इसकी इक्कीस इंच। जो इसका फ्लैश एलिमिनेटर है वो है तीन पॉइंट पच्चीस इंच का है, ठीक है। फ्लैश एलिमिनेटर किसके लिए होता है, ये चिंगारी को जज़ब करता है, ठीक है।
जो चिंगारी होती है उसको जज़ब करने के लिए होता है ये फ्लैश एलिमिनेटर। Sighting radius इसकी है क्या, इक्कीस पॉइंट सेवन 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 इंच, ठीक है। Sighting radius आपको पता होगा क्या होती है, जो हमारी फोर साइड टिप होती है उसका और जो हमारा अपर्चर होल होता है पीछे, है ना, अपर्चर होल और फोर साइड टिप के बीच में जो डिफरेंस हो, जो डिस्टेंस होता है उसको हम बोलते हैं Sighting radius, ठीक है। फोर साइड टिप और aperture hole, sorry aperture hole, ठीक है। इफेक्टिव रेंज, इसकी रेंज कितनी है, वो है 300 मीटर। मजल वेलोसिटी मतलब कि जो इसकी गोली है, गोली की रफ्तार कितनी है, वो है 2700 फुट पर सेकंड। और नंबर ऑफ ग्रूव्स कितने हैं इसमें, ग्रूव्स होते हैं जिनकी वजह से, देखिए आपने सुना होगा जो गोली होती है वो सीधी नहीं जाती है, वो घूम के जाती है ना। तो वो किस वजह से घूमती है, क्योंकि जो इसकी बैरल है उसके अंदर ग्रूव्स होते हैं। तो इसमें जो ग्रूव्स हैं वो हैं छः, और जो उनका घुमाव है वो है दाईं साइड, मतलब राइट साइड को उसका घुमाव है जो ग्रूव्स हैं अंदर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है इसका एमुनिशन। इसमें जो एमुनिशन पड़ता है वो कौन सा एमुनिशन है, देखिए एमुनिशन का साइज है इसमें seven point six two into fifty one M M, ठीक है। और जो इसका रेट ऑफ फायर है, अगर इसको हम नॉर्मल फायर करें तो इसमें से 50 राउंड पर मिनट के रफ्तार से हम जो है इससे फायर कर सकते हैं। अगर हम रैपिड फायर करते हैं, है ना, जल्दी फायर करते हैं, तो 20 से 30 राउंड पर मिनट फायर कर सकते हैं, एक मिनट में 20 से 30 राउंड फायर कर सकते हैं। साइक्लिक राउंड, इसका 60 राउंड हम इसमें से फायर कर सकते हैं। साइक्लिक राउंड का मतलब ये है कि ये जो राइफल है लगातार फायर करते चले, ठीक है, और इसको जो है मैगजीन्स जो है रेगुलर मिलती चलें, ठीक है, मैगजीन्स इसमें रेगुलर मिलती चलें और ये लगातार फायर करती चले, तो ये साइक्लिक जो फायर बोलते हैं इसको, ये 60 राउंड एक मिनट में फायर कर सकती है, ठीक है। तो ये थी इसके बारे में, SLR के बारे में डिटेल्स, और ये आपको काफ़ी हेल्प करेगी आपके एग्ज़ाम्स में, NCC cadets के लिए भी काफ़ी इन्फॉर्मेशन काफ़ी ज़रूरी है ये, ठीक है। और जो लोग ट्रेनिंग कर रहे हैं उसके पर्पज़ के भी लिए भी ये काफ़ी फ़ायदेमंद होगी। तो इसके अलावा इसमें कोई इतनी खास जानकारी नहीं है। बाकी जो इसका प्रिंसिपल है, वर्किंग है और इसके जो पार्ट्स के नेम है वो नेक्स्ट वीडियो में आपके लिए लेके आऊँगा, ठीक है। तो उम्मीद करूँगा आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इसको शेयर करें, लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मेरी नेक्स्ट वीडियो के बारे में आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाए, ठीक है। Thank you for for watching, have a nice day.